प्रधान मंत्री ने सब कुछ बेच दिया मैंने कोरोना के बारे में बोला था आप लोगों ने मजाग उड़ाया ठीक है मैं फिर से बोल रहा हूँ और हिंदुस्तान का युवा आप अच्छी तरह सुन लीजिए जैसे ही ये होगा वैसे आपको रोजगार मिलने का चांस खतम हो जाएगा नरेंद्र मोधी जी का एक और बीजेपी का एक नारा था सतर साल में कुछ नहीं हुआ और कल फाइनांस मिनिस्टर ने जो भी सतर साल में इस देश की पूंजी बनी थी उसको बेचने का डिसिजन ले लिया है मतलब प्रधान मंत्री ने सब कुछ बेच दिया अब मैं ये हिंदुस्तान के युवाओं से कहना चाहता हूँ आपके हाथ से रोजगार चीना कुरोना में आपकी मदद नहीं की आपके जो किसान माता पिता हैं उनके लिए टीन स्पेशल कानून बनाएं और आज मैं यहाँ ये पढ़ना चाहता हूँ कि प्रधान मंत्री अपने मित्रों को हिंदुस्तान का क्या-क्या बेच कर दे रहे हैं और इसको पढ़ने से आपको पता लग जाएगा मुझे कहने के भी जरूरत नहीं होगी कि कौनसा असेट किसको जा रहा है और ये जो सेलेक्शन किया गया है ये किन लोगों के लिए किया गया है और किस प्रकार से उनको फ्री गिफ्ट दिया जा रहा है तो शुरुवात करता हूं मैं रोडवेज 1.6 लाक करोर रुपीज का गिफ्ट 26,700 किलोमेटर नैशनल हाइवेज रेलवेज जो इस देश की रीड की हदी है जिसके बिना भाई और बहनों देश के गरीब लोग एक शहर से दूसरे शहर में नहीं जा सकते आज जो लोग ट्रेन में बैठे हैं आप सुनिए 1.5 लाक करोर रुपीज रेलवेज 400 स्टेशन 150 ट्रेने रेलवेज ट्रैक और वुडशेट और जो हमारे रेलवेज को इंपलोई हैं आप भी बात समझ लीजिए जब ये रेलवेज से छीन कर किसी प्राइवेट एंटिटी को दिया जाएगा तो आप समझ लीजिए आपके रोजगार का क्या होने वाला है मुझे समझाने की जरूरत नहीं है उसके बाद स्पेशल गिफ्ट पावर ट्रांस्मिशन 42,300 सर्कित किलोमेटर्स अफ ट्रांस्मिशन नेट्वर्ट पावर जेनरेशन 6,000 मेगवाट हैड्रो सोलर विंड असेट फ्रम नह्पीस, न्टीपीस, नल्सी National Gas Pipeline 8,000 किलोमेटर गेल की पाइपलाइब किसको जा रहा है आप जानते हो Petroleum Pipeline 4,000 किलोमेटर Indian Oil Corporation and HCL की पाइपलाइब Telecoms 2.86 लाग किलोमेटर of BharatNet Fiber Optic Network BSN, BSNL and MTNL के टावर्स Warehousing किसान भाई आप इसको अच्छी तरह सुनिये Warehousing 29,000 करोर रुपीज की Warehousing 210,000,000 metric ton food storage भाई और बहनों आपको मालूम होगा कि ये 210,000,000 metric ton storage किसको जा रही है कहने की ज़रूरत नहीं है Mining 160 coal mines 761 mineral blocks Airports 21,000 क्रोड 25 airports किसको जा रहा है आपको मालूम Ports 13,000 करोड 31 projects 9 ports किसको जा रहा है आपको मालूम स्टेडियम 11,000 करोड दो नाशनल स्टेडियम अब देखिए ये जो आसेट्स हैं इनको बनाने में 70 साल लगे हैं और इनको बनाने में हिंदुस्तान की जनता ने लाखों करोड रुपए अपना पैसा डाला है ये पूरा का पूरा तीन-चार लोगों के हवाले किया जा रहा है आपसे कहा जा रहा है भाईयों और बेहनों क्या नाम दिया इसका नाशनल मॉनिटाइजेशन पाइपलाइन ये आपका भविश्य है ये जो आपका भविश्य है इसको बेचा जा रहा है इन तीन-चार उद्योग पतियों को गिफ्ट दी जा रही है रियालिटी है हमारा हम प्राइविटाइजेशन के खिलाफ नहीं है हमारा प्राइविटाइजेशन का लॉजिक था लॉजिक मैं आपको बता देता हूँ सबसे पहले जो स्ट्रटीजिक इंडिस्ट्रीज है उनको प्राइविटाइज नहीं करा जाता था इसमें से रेलवेज स्ट्रटीजिक इंडिस्ट्री हम बानते थे स्ट्रटीजिक क्योंकि यह इंदुस्दान की रिड की हड़ी है strategic क्योंकि ये लाखों करोडों लोगों को ट्रांसपोर्ट देती है strategic क्योंकि इसमें बहुत सारे लोगों को employment लता है इसलिए strategic दूसरी बात जो industries chronically loss making होती थी उनको हम privatize करते थे जिन companies के पास minimal market share होता था उनको हम privatize करते थे और उस सेक्टर में हम privatize करते थे जहां पर private sector की monopoly की risk हो मतलब अगर सरकारी company monopoly को रोक सके तो हम उसको privatize नहीं कर सके अब यहां पर यह सारे के सारे privatization monopoly बनाने के लिए करे जा रहे है सारे के सारे मैंने आपको नाम दिया है power telecoms, warehousing mining, airports ports, ports यह सब monopoly बनाने के लिए किया जा रहा है आप जानते हो ports किसके हाथ में है airport किसको मिल रहे है तो हम कहते हैं privatize कीजिए मगर देश को नुकसान मत पोचाईए देश को नुकसान कैसे होगा और जो देश के यह वहाँ है आप इसको अच्छी तरह सुनिए जैसे ही यह monopolies बनती जाएंगी वैसे ही उतनी ही rate से आपको रोजगार मिलना बंद हो जाएगा आप schools में हो colleges में हो इस देश में जो छोटे businesses होते हैं middle size businesses होते हैं जो आपको रोजगार देंगे कल वो सब बंद हो जाएंगे खतम हो जाएंगे तीन चार businesses रहेंगे इनको employment देने की कोई ज़रूरत नहीं रहेगी और आपको रोजगार नहीं मिलेगा मैंने कोरोना के बारे में बोला था आप लोग ने मज़ाक उड़ाया ठीक है मैं फिर से बोल रहा हूँ और हिंदुस्तान का युवा आप अच्छी तरह सुन लीजिए जैसे ही यह होगा वैसे आपको रोजगार मिलने का चांस खतम हो जाएगा यह लिए पूंजी बेची जा रही है मगर यह आपके भविश्य पर आकरमन है नरेंद्र मोदी जी अपने दो तीन उद्योग पत्रियों पती मित्रों के साथ हिंदुस्तान के युवा पर आकरमन कर रहे है इसको आप अच्छी तरह समझे सबी एहम खबरों के लिए News MX को सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकोन को सरू डबाए लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले